Hello friends, आज मैं इस वीडियो में आपको ये बताने जा रही हूँ कि हम अपने grey hair को ब्लैक में नेचुरली कैसे बदल सकते हैं। हम ज़्यादातर हीना पाउडर यूज़ करते हैं, हीना मेहंदी लगाते हैं और एक्सपेक्ट करते हैं कि वो हमारे बालों को काला कर दे, बट हमें वो रिज़ल्ट्स नहीं मिलते जो हमें चाहिए। मुझे एक ऐसा इंग्रेडिएंट मिला है जो कि बहुत ही पावरफुल है। मैंने उसे अपने ऊपर टेस्ट किया है पहले और फिर मैं इतना खुश हुई उस रिज़ल्ट से कि मैंने उसको आपके साथ शेयर करने का सोचा। इस वीडियो में मैं आपको henna plus indigo 2 step process बताऊंगी, जिसमें हम हिना को अलग लगाएंगे और इंडिगो को अलग लगाएंगे। और अपने नेक्स्ट वीडियो में मैं इसको एक साथ भी ट्राई करूंगी, हम एक साथ भी इसको यूज़ कर सकते हैं। आइए देखते हैं इसके लिए हमें क्या करना है। सबसे पहले मैंने लिया है एक बाउल हिना मेहंदी, ग्रीन टी का पानी, 2 चम्मच लेमन जूस। इन तीनों चीज़ों को अच्छे से मिक्स करके प्लास्टिक के रैपर से ढक के उसको हमने रात भर रखना है, जैसे कि हम हिना मेहंदी को रखते हैं। रात को आप नहीं रख सकते तो आप 8-9 घंटे के लिए इसको छोड़ दें। अगली सुबह हम इसको अप्लाई करेंगे और अप्लाई करने के बाद इसको हमने कम से कम 2 से 3 घंटे रखना है, या फिर अगर आपके पास टाइम हो तो आप इसको तब तक रख सकते हैं जब तक कि आपके बालों में ये मेहंदी अच्छे तरह से सूख नहीं जाती। इसके बाद हमने अपने बालों को सिंपल पानी से वॉश करना है। आप देख सकते हैं मेरे बाल वाइट से ब्राउन कलर हुआ है, मेरे बालों में ब्राउन कलर आया है जो कि हिना से है। अब मैं इन बालों को ब्लैक करना चाहती हूँ, तो यहाँ आएगा हमारा दूसरा step. In second step indigo powder same quantity लेनी है जितनी हमने हिना में लिया था, या उससे थोड़ा सा कम भी ले सकते हैं, प्लस 2 से 3 बूंद एसेंशियल ऑयल। मैं टी ट्री ऑयल यूज़ कर रही हूँ। अगर आपके पास एसेंशियल ऑयल नहीं है तो आप इसको स्किप भी कर सकते हैं।
इन तीनों इंग्रेडिएंट्स को मिक्स करके हमने एक घोल तैयार करना है और उसको प्लास्टिक के रैपर से रैप करके 10 मिनट तक रखना है, क्योंकि इंडिगो पाउडर बहुत ही जल्दी अपना रंग छोड़ने लग जाता है। इसीलिए हमें तभी लगाना है जब हम अपने हेड को वॉश कर चुके हैं और हमें इंडिगो पाउडर लगाना है तो उससे 10 या 15 मिनट पहले आप उसको भिगोएंगे और साथ के साथ अपने बालों में अप्लाई कर लेंगे। इसको अप्लाई करने के बाद आपने इसको कम से कम 1 से 1.5 घंटे तक रखना है और सिंपल पानी से वॉश कर लेना है। आप देख सकते हैं मेरे बाल ब्लैक हो गए हैं और ये अचूक उपाय मैं बहुत दिनों से ढूंढ रही थी, सोच रही थी कि मैं कैसे अपने बालों को ब्लैक करूं विदाउट केमिकल्स, जो कि आज ये मुझे बहुत ही अच्छा इंग्रेडिएंट मिला है और मैं बहुत ही खुश हूँ इसके रिज़ल्ट से। और मैं आशा करती हूँ आप सबको भी अच्छा फील होगा जब आप इसको अप्लाई करेंगे और पहली बार में ही आप देखेंगे कि आपके वाइट हेयर ब्लैक हो गए हैं। आप इसको बनाइए, यूज़ करिए और कोई क्वेरी है तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। मैं आशा करती हूँ आप सबको ये वीडियो बहुत अच्छा लगा होगा। आप इस वीडियो को लाइक, कमेंट और शेयर करना ना भूलें। फिर मिलते हैं एक अच्छे इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ। Bye bye.